भारत मेरे लिए नया नहीं था। अपने जीवन के प्रथम अठारह वर्ष मैंने इसी देश में बिताए थे। मेरी नज़र में वाराणसी एक प्राचीन नगरी जो विद्वानों, संतों, तांत्रिकों, योगियों तथा दूसरे आध्यात्मिक लोगों से भरी पड़ी है। मैंने रिक्शे वाले से कहा, मणिकर्णिका घाट चलोगे? हाँ बाबूजी, कितने पैसे? बीस रुपये। मैं रिक्शे पर बैठ गया। आप चप्पल क्यों नहीं पहनते? बाबूजी, मैंने जिस दिन उसे खरीदा उसी दिन मंदिर के बाहर मेरी चप्पल चोरी हो गई। आपका नाम क्या है? महेश कुमार। चिंता ना करें महेश, मैं आपको भाड़ा भी पूरा दूंगा और चप्पल भी लेके दूंगा। रास्ते में एक दुकान से मैंने मनीष के लिए एक जोड़ा चप्पल का खरीदा। थोड़ी देर बाद मैं मणिकर्णिका घाट के निकट पहुंचा। मैं महेश को पचास रुपये देने लगा। उसने कहा, नहीं बाबूजी, आपसे मैं इसे कैसे ले सकता हूँ? और वह मेरे पैर छूने के लिए झुके। मैंने उनकी कलाई पकड़ी और उन्हें ऊपर उठाया। केवल तीन ही ऐसी जगह हैं यहाँ आपको अपना सिर झुकाना चाहिए, ईश्वर के समक्ष, अपने बड़े बुजुर्गों के समक्ष और अपने गुरु के समक्ष। मैंने जबरन उनके हाथों में वह नोट रखा और ये सोचते हुए चल दिया कि महेश रिक्शा चलाने के लिए नहीं बने थे। होना तो ये चाहिए कि किसी को भी ऐसा जीवन ना जीना पड़े जो शरीर और आत्मा को तोड़ देने वाला हो। मैं किसी तरह मणिकर्णिका घाट पहुंचा। वहाँ कोई संत, कोई रहस्यवादी साधक और कोई पहुंचे हुए तांत्रिक या योगी मुझे दिखाई नहीं दिए जो मुझे आत्म साक्षात्कार करवा सके। फिर मैं और भी कई घाट पर गया। मैं अपने गाइडर मनीष के साथ एक जगह पर गया। वहाँ एक वृद्ध नागा साधु फर्श पर बिछी एक दरी पर लेटे थे। अस्सी के आसपास उनकी उम्र लग रही थी। मुझे महसूस हुआ कि उन्हें सांस लेने में परेशानी हो रही थी। मैं स्वयं सारी ज़िंदगी दमे का मरीज रहा था, इसलिए मैं ये समझ सकता था कि सांसें लेने के लिए संघर्ष करना कैसा महसूस होता है। मैंने गाइडर मनीष से कहा, हम इन्हें किसी प्राइवेट हॉस्पिटल ले चलते हैं, मैं इनके ट्रीटमेंट का सारा खर्चा दे दूंगा। उसने कहा, यदि ये रास्ते में ही मर गए तो पुलिस कहेगी कि हमने इन्हें इस आश्रम पर कब्जे की नीयत से मार डाला और हम कानूनी पचड़े में पड़ जाएंगे। कुछ हद तक मुझे मनीष की बात ठीक लगी। हम वहाँ से चल दिए, पर मेरे मन में बहुत से सवाल आने लगे। मेरे मन से साधु की तस्वीर नहीं हट रही थी। खुद मेरे जीवन का भी ऐसा अंत संभव था, क्योंकि मैं भी दमे का मरीज था। मेरे आसपास के किसी व्यक्ति ने भी भगवान को नहीं देखा है। यदि वह हो ही ना तो, यदि कोई भी हमारा सृजनकर्ता ना हो और हम समय पाकर अन्य प्रजातियों के साथ विकसित हो गए हों, तब शायद एक दिव्य सत्ता की मेरी खोज व्यर्थ सिद्ध हो और मेरा भी इस साधु की तरह अंत हो जाए जब मुझे मरने को यूं ही छोड़ दिया जाए। एक साधु की ऐसी मौत कैसे हो सकती है मनीष? ये सब असली साधु नहीं हैं सर। ये दिन भर गांजा पीते रहते हैं। इनमें से कुछ तो कानून के डर से भागे हुए भगोड़े हैं। इसके बाद मैं दूसरे घाट पर गया। वहाँ पर एक व्यक्ति से मैंने कहा, मुझे बाबा जी से मिलना है। उसने कहा, वाराणसी से अस्सी किलोमीटर दूर कसवड़ गांव चले जाइए, किसी से भी पूछ लीजिए, वहाँ बाबा जी आपको मिलेंगे। मैंने ऑटो रिक्शा किया और मनीष के साथ वहाँ पहुँचा। आश्रम स्कूल की बैक साइड पे था। मैं उस आश्रम के दरवाजे पर ठहर गया जो खुला था। अंदर एक साधु जैसे व्यक्ति किसी दिव्य आनंद में राग अलाप गाते हुए बैठे थे। उन्होंने गाना रोककर मुझे देखा, मुझसे कुछ सवाल किए। क्या तुम कोई शोध कर रहे हो? नहीं बाबा जी, मैं संन्यास में दीक्षित होना चाहता हूँ। तुम क्यों संन्यास लेना चाहते हो? मैंने कई साधनाएं की हैं। मैं बीस वर्षों से प्रयोग और कड़े प्रयास करता रहा हूँ, किंतु मैं अंतिम लक्ष्य तक नहीं पहुँच पा रहा हूँ, जिसकी चर्चा शास्त्रों में है। मैंने कुछ साधनाओं के नाम लिए। क्या तुम ब्राह्मण हो? जी, मैं गौतम गोत्र का एक सारस्वत ब्राह्मण हूँ। तब मैं तुम्हें शिक्षा दूंगा। तुम मेरे वाराणसी आश्रम में चले जाओ, मैं तुम्हें दो दिन बाद वहाँ आश्रम में मिलूंगा। मैं दोपहर को आश्रम पहुँचा। आश्रम में दिनेश मुनि ने मेरे लिए एक कमरा खोला जिसमें कोई बिस्तर नहीं था। मैं फर्श पर लेट गया। फर्श की कठोरता असुविधाजनक थी। मैंने मुनि से पूछा, क्या एक गद्दा और चादर मिल सकती है? वह फर्स्ट फ्लोर पे थे। कुछ देर बाद उन्होंने वहाँ से एक पतली और गंदी सी दरी मेरी ओर फेंकी। ये दरी मेरी बगल में आकर धूल का एक बादल सी उड़ाती गिर पड़ी, जिससे मुझे खांसी का दौरा पड़ गया। क्योंकि मैं दमे का मरीज था, सांस लेने को हाँफते हुए मैंने अपना इनहेलर निकाला और उससे दोहरी खुराक ली। थोड़ी देर बाद मैं दिनेश मुनि के इस व्यवहार के बारे में सोचने लगा। मुझे बाद में पता चला कि वह मुझसे पैसा चाहते थे। यदि मैं इसे उस वक्त जानता तो उन्हें कुछ पैसे दे देता, इससे दोनों को सुविधा होती। दिनेश मुनि अशिक्षित की तरह दिखते और बर्ताव करते, पर वह बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से पीएचडी कर रहे थे संस्कृत में, जबकि संस्कृत का अर्थ होता है जिसमें संस्कृति की छाप हो। आश्रम में चार अन्य लोग भी रहते थे जो कॉलेज में पढ़ते थे।
मैंने छात्रों के साथ रहना शुरू कर दिया। मैं जब भी बाज़ार जाता तो इन छात्रों के लिए खाने पीने का सामान लेके आता। आश्रम में मेरा नाश्ता बिस्किट और पानी होता, क्योंकि 11 बजे तक आश्रम में कुछ भी नहीं बनता था। शाम होते ही आश्रम में कीट पतंगे भर जाते। मैं हैरान होता कि छात्रों तथा दिनेश मुनि को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वह खाने की चीज़ें जो हैं रात को ढककर रखने की चेष्टा नहीं करते, यहाँ तक कि गेहूं के आटे को भी रात में ही खुला छोड़ देते। आश्रम में चप्पलें पहनने की अनुमति नहीं थी। वॉशरूम में भी नहीं, वॉशरूम काफ़ी गंदे थे। काफ़ी दिन बीत गए, पर बाबा जी आश्रम में मुझसे मिलने नहीं आए, जबकि उन्होंने दो दिन बाद मिलने को कहा था। अंत में मैं खुद ही बाबा जी से मिलने आश्रम में पहुंच गया और अपनी भेंट सामग्रियां उनके चरणों में रख दी। मैंने सोचा कि बाबा जी मुझे देखकर प्रसन्न होंगे, पर उन्हें देख के ऐसा लगा कि उनको हमारी पहली मुलाकात बिल्कुल भी याद ना थी और ना ही ये कि मैं वाराणसी आश्रम में उनकी प्रतीक्षा कर रहा था। इस चीज़ से मैं निराश हुआ। फिर मैंने सोचा शायद ये बाबा का मेरी परीक्षा लेने का तरीका हो। फिर उन्होंने कहा, आज बात हो ही जाए। उन्होंने मेरे बिजनेस, मेरी पढ़ाई के बारे में जाना। वह इस बात से बहुत खुश थे कि मैं अंग्रेजी बोलता हूँ। मैंने बाबा से प्रार्थना की कि वह मुझे उस आश्रम में रहने तथा उनकी सेवा करने का अवसर दे। वह तुरंत कुछ ना बोले। कुछ समय बाद उन्होंने हाँ कर दी। बाबा ने मुझे पास में बनी एक झोंपड़ी में आराम करने को कहा। ये झोंपड़ी टूटी फूटी थी, दीवारों पर मकड़े के जाले लगे थे। थोड़ी देर बाद पांडे ड्राइवर ने पानी के साथ उस झोंपड़ी को साफ कर दिया। वहाँ आने के कुछ दिनों बाद मुझे पता चला कि बाबा अपने आवास का रेनोवेशन करवा रहे थे। बाबा के पास पैसे की कमी थी। मैंने उनके आवास के लिए एक एसी और जनरेटर खरीदा। आश्रम में चप्पल पहनना अलाउ ना था, इससे एड़ियां फट जाती थी और खून भी निकलता था। मैंने आश्रम के कष्टों की परवाह नहीं की, क्योंकि मैं अपनी साधना के लिए वहाँ गया था। बाबा ने कहा, स्कूल में मेरे शिक्षक और घर में मेरे पिताजी मुझे पीटा करते, इसलिए मैं साधु बन गया। नौ वर्ष की आयु में मैंने घर छोड़ दिया था, मैं घर से भाग गया था। तुम शिक्षित हो, स्वस्थ हो, युवा हो और सुंदर हो, आखिर तुम संन्यास क्यों लेना चाहते हो? मैं ईश्वर को देखना चाहता हूँ, भौतिक जीवन में मेरी रुचि नहीं है बाबा जी।
मैं तुम्हें तब तक दीक्षा नहीं दूंगा जब तक मैं तुम्हारी माँ से बात नहीं कर लेता। मैंने बाबा की माँ से बात करवाई। हाँ बेटी, ये महात्मा बनने आए हैं, बना दूँ क्या? माँ ने कहा, इसका बचपन से ऐसा संस्कार है, इनको ऐसा महात्मा बनाइए कि मैं समस्त विश्व को बोल सकूं कि मैं एक महात्मा की माँ हूँ। बाबा ने माँ को कुछ आशीष के शब्द कहे और फ़ोन रख दिया। मैं अब खुश हूँ कि तुम्हारी माँ ने अपनी एक्सेप्टेंस दे दी है। स्वामी सर्वानंद। उन्होंने वहीं मेरा नामकरण कर दिया। 11 अप्रैल को बाबा ने मुझे दीक्षा दी। मेरा मुंडन हुआ। मैंने पुराने कपड़े उतार दिए। मुझे सन्यासियों के वस्त्र और एक लंगोटी दी गई। मेरा गुप्त मंत्र और नया नाम दिया गया। मैंने शपथ ली, मैं नश्वर संसार का त्याग कर अब संन्यास्त धर्म में प्रवेश करता हूँ। अब मुझे केवल ईश्वर के उस परम आत्मा के दर्शन की आवश्यकता थी। अगले दिन बाबा से मिलने कुछ मजदूर आए। मजदूरी पर उनका बाबा से मतभेद हो गया। इसी बात पे बाबा ने उनको गालियाँ देनी शुरू कर दी। मैं हैरान था, मैंने कभी किसी साधु को गालियाँ देते नहीं देखा था। भय से कांपते मजदूर जल्दी ही वहाँ से चले गए। मैं ये नहीं समझ पाया कि बाबा ने अपनी पैंसठ वर्षों की साधना में क्या प्राप्त किया था। वह अभी भी एक सामान्य व्यक्ति की तरह क्रोधित हो रहे थे। उन्होंने मुझे अपने कमरे में जाने के लिए कहा। जाने से पहले उन्होंने कहा, आज की घटना से चिंतित मत होना, कुछ लोग केवल डंडे की ही भाषा सुनते हैं। मैं आश्रम के भोजन, रहने की व्यवस्था तथा जलवायु से अपना तालमेल बिठा पाने में कठिनाई महसूस कर रहा था। आश्रम चारों ओर से गेहूं को खेतों से घिरा हुआ था और मुझे भूसे से एलर्जी थी। मेरी दवाएं असरहीन साबित हो रही थी। ज़्यादातर समय मेरी सांसें उखड़ी रहती और मैं हाँफता रहता। हवा में फैले पराग कणों ने मेरी नाक बंद कर दी और मेरा ज़ोरदार दमा उभर आया। मुझे प्रत्येक कुछ मिनटों पर उठकर बलगम को थूकने बाहर जाना पड़ता। मैं ईंटों से बनी उबड़ खाबड़ सतह पर सोया करता। उस पर एक पतली चादर के सिवाय कुछ भी ना था। सारी रात एक छोटे कीड़े से बचने की कोशिश करता रहता। मच्छर की तरह इसे रक्त चूसने के लिए मानव की रक्त शिराएं ढूंढने की ज़रूरत नहीं होती। ये तो जहाँ चाहे वहीं त्वचा में एक छिद्र कर डालता और वहाँ खुजलाहट भरे ददोरे निकलाते।
मैं चाहे जिस तरह भी अपना शरीर ढक लूँ, वह अंदर घुस ही आते और मैं सो भी नहीं पाता। बाबा के पास इससे बचने के लिए एक मच्छरदानी थी। मैंने बाबा से कहा, क्या मैं आपके जैसी एक मच्छरदानी ले सकता हूँ? उन्होंने मुझे मजबूत बनने को कहा। स्नान करना भी आसान ना था। जब स्नान करता मेरा शरीर खुजाने लगता। एक दिन बाबा जी ने सार्वजनिक रूप से ये घोषणा कर दी कि वह एक मंदिर और लड़कियों के लिए एक कॉलेज का निर्माण करने जा रहे हैं। कॉलेज का शिलान्यास लोकप्रिय योग संत बाबा रामदेव ने किया। निर्माण कार्य आरंभ हो गया, पर पैसों की कमी पड़ गई। उन्होंने मुझे बुलाया और अपनी पैसे संबंधी चिंता के बारे में बताया। मैंने उन्हें कहा, चिंता ना करें बाबा, मेरा जो कुछ भी है वो सब आपका ही है। मैंने उन्हें कॉलेज निर्माण के लिए छः लाख रुपए दिए। ये रुपए पाकर बाबा बड़े खुश हुए और कहा कि उनके सिर से एक बड़ा बोझ उतर गया। परंतु ऐसे लगता था कि उन्हें मेरे जीवन में कोई रुचि ना थी। छः लाख रुपए देने के तीन दिन बाद उन्होंने कहा कि तुम जो सुबह मेरे दूध में से एक गिलास दूध लेते हो, उसे अब हाथ मत लगाना। मतलब उन्होंने मुझे दूध देने से मना कर दिया। मैं इसी दूध के साथ बिस्किट खाकर अपना गुजारा कर रहा था। मजबूरी में मैं इसी दूध के साथ अपनी दमे की कुछ दवाइयाँ भी लेता था। मैं ये सोचे बगैर ना रह सका कि आखिर हो क्या रहा है। क्या बाबा एक बार फिर मेरी परीक्षा ले रहे हैं? मैंने आश्रम के शेष मुनि से कहा, क्या मैं अपने लिए दूध खरीद सकता हूँ? उन्होंने साफ इनकार कर दिया, तुम कठिनाइयों को सहना सीखो। मैंने खुद पर काबू पाया और यह तय किया कि मैं नाश्ते में बिस्किट और पानी ही लूँगा। कष्टों के परिणाम से लोगों की दो किस्में विकसित होती हैं। वह जो नरम और भले हो जाते हैं तथा वह इसकी कोशिश करते हैं कि किसी और को कष्ट ना झेलना पड़े। दूसरे वह होते हैं जो कठोर तथा कड़वे हो जाते हैं और दूसरों को भी उसका शिकार बनाते हैं। एक महिला ने मेरे लिए कुछ दिन के लिए एक टाइम पर हर रोज़ मेरा खाना बनाना शुरू कर दिया। इस खाने का जो आटा था उसमें धूल थी। ये आटा किसी पुराने गेहूं का था और इसे पीसने से पहले अच्छी तरह धोया नहीं गया था। कुछ दिन मैंने मजदूरों से खाना मांगकर भी खाया। उनका खाना अत्यंत मसालेदार होता था। मेरी दस चपातियाँ उनकी एक एक चपाती के बराबर होती थी। कुछ दिनों बाद मैंने वहाँ से भी भोजन लेना बंद कर दिया।
मैंने बाबा से अनुरोध किया कि मुझे भोजन पकाने के लिए एक छोटी सी जगह चाहिए। उन्होंने कहा, तुम मेरी रसोई में भोजन पका सकते हो। मैं बहुत खुश हुआ क्योंकि भोजन ना मिलने की वजह से मेरा वजन पंद्रह किलो कम हो चुका था। मैंने अपने लिए गैस चूल्हा, सिलेंडर, बर्तन और कुछ और चीज़ें की व्यवस्था की। मैं जब रसोई की सारी चीज़ें लेकर आया तो निक्की ने आपत्ति कर दी। निक्की जो बाबा जी की सेवा करती थी, बाबा जी के लिए खाना बनाया करती थी। उसने जब आपत्ति की तो बाबा जी मुकर गए और कहा, अब तुम मेरी रसोई में भोजन नहीं पका सकते। और उन्होंने निक्की से कहा, इसका सिलेंडर तुम इस्तेमाल कर लो। इस तरह मेरी रसोई कभी भी स्थापित ही ना हो पाई। आगे चलकर बाबा ने मुझे निर्माण कार्य की देखरेख के अलावा मुझे नियमित रूप से गांव के घर घर जाकर अपने स्कूल का प्रचार करने का निर्देश दिया। मैं किसी के साथ मोटरसाइकिल पर जाया करता। उसके बाद मैं बच्चों को स्कूल में अंग्रेजी पढ़ाता। मुझे ये सब करने में कठिनाई महसूस होने लगी क्योंकि सिर्फ बिस्किट और पानी पर जीवित रहते हुए मैं हमेशा थका हारा महसूस करता। एक रात जब मैं फर्श पर सोया था, अचानक मेरे दाएं कंधे में दर्द मुझे दर्द महसूस हुआ, जिस वजह से मैं उठ गया। मैंने टॉर्च के साथ अपने आसपास देखा तो पाया कि एक बिच्छू भागा जा रहा था। दर्द अत्यंत ही तीव्र था। विष के प्रभाव से मुझे दस्त का अनुभव हुआ। मैं जल्दी जल्दी पांडे के पास गया क्योंकि उसके पास एक होम्योपैथी दवा थी। मैंने उस दवा का इस्तेमाल किया, पर उस दवा का दर्द और जलन पर जरा भी असर ना हुआ। मैं फिर एक बार फर्श पर सोने वापस आ गया। मैंने दोनों पुस्तकें उठाई जिन्हें मैं तकिए की तरह इस्तेमाल करता था और देखा कि किताबों के नीचे भी एक बिच्छू था। अब ये नहीं मालूम कि ये वही था या कोई दूसरा। आश्रम में सभी तरह के सर्प और बिच्छू अक्सर घूमते रहते थे। किसी भी प्राणी को ना मारने पर दृढ़ रहते हुए मैंने एक कपड़े से उस बिच्छू को वहाँ से साइड पे कर दिया, भगा दिया। अगले दिन बाबा ने कहा, स्कूल से दो बेंच ले लो और उन्हें एक साथ जोड़कर उन पर सो जाओ। इस तरह मेरी बिच्छुओं से रक्षा तो हो गई, पर मच्छर काटते रहे। किसी शास्त्र में ऐसी कोई तांत्रिक साधना नहीं थी जो बाबा ने नहीं की हुई थी। दो दशकों तक उन्होंने वृंदावन में तांत्रिक रीति से श्री कृष्ण की आराधना की, पर फिर भी वह एक गुस्से वाले इंसान थे। यहाँ से मैंने एक पाठ सीखा, धर्म अथवा धार्मिक क्रियाएं या साधनाएं मन की अशांति से मुक्ति नहीं दिलाती। सच तो ये था कि आश्रम में जो जितना बड़ा भक्त था, मैंने उसे उतना ही कठोर तथा अहंकारी पाया।
मेरी हालत तथा दिनचर्या देख के आसपास के सभी लोग मुझे मूर्ख और नादान समझते। एक भक्त ने मुझसे कहा, आपका यहाँ शोषण हो रहा है। एक दूसरे गांव से बाबा के एक भक्त ने उन्हें एक दिन अपने घर बुलाया और बाबा ने कहा कि वह आएंगे। इसी बीच बाबा के ड्राइवर छुट्टी पर गए और बहुत दिनों तक वापस नहीं आए। अब समस्या ये हुई कि बाबा की गाड़ी कौन चलाएगा। बाबा ने टैक्सी में जाने से इनकार कर दिया। वह अपनी इनोवा में ही जाना चाहते थे। मैंने उन्हें कहा कि मैं ड्राइव कर सकता हूँ। उन्होंने कहा, तुम एक साधु हो, ड्राइवर नहीं। मैं तुमसे वही काम लूँगा जो तुम्हारी पोशाक के उपयुक्त हो। जब जाने का टाइम नज़दीक आया तो बाबा को चिंता सताने लगी कि कैसे मैनेज होगा अब। मैंने एक बार फिर गाड़ी चलाने की पेशकश कर दी। इस पर उन्होंने मुझे भोजपुरी में एक गंदी गाली दी। मैंने अपना सिर झुका लिया। गांव तीस किलोमीटर था। जब कोई व्यक्ति ना मिला तो मैंने ही फाइनली ड्राइव किया और कुछ देर बाद हम भक्त के घर पहुँचे। वहाँ एक कार्यक्रम हुआ। उसके बाद हम लोगों को मेजबान के घर भोजन करने का न्योता मिला। कई महीनों के बाद मुझे स्वादिष्ट भोजन मिला। उन्होंने हमें आम भी पेश किए जो मैंने खुशी खुशी खाए। भोजन करते वक्त मुझे अपने अंदर एक गहरी उदासी महसूस हुई। ये मैं ही था जो फर्श पर पंक्ति में बैठ अपना भोजन समाप्त कर अपने लिए दूसरे आम की उत्सुकता से प्रतीक्षा कर रहा था। भले ही मैं एक सन्यासी था, पर वास्तव में मैं एक भिखारी था। साधुओं के विपरीत एक भिखारी केवल लेता है और बदले में कुछ देता नहीं है, एक आशीर्वाद भी नहीं। अपने मेज़बान को देने के लिए मेरे पास कुछ भी ना था। मैं मौन होके रोने लगा और मेरी आंखों से आंसुओं की दो बूंदें भोजन में ही गिर पड़ी। मेरे सामने मेरे दिमाग में भिखारियों की छवि आने लगी। मैं ये समझ गया कि क्यों भिखारियों को मिला भोजन वह इतना आनंद लेकर खाते हैं, चाहे वह बेस्वाद ही क्यों ना हो। अगले दिन बाबा ने मुझे कमरे में बुलाया। कुछ मिनट बाद दो और लोग वहाँ आ गए। संसारिक बातें होने लगी। मैं चुपचाप बैठा रहा। मेरे पास ही कबीर पर एक पुस्तक रखी थी जिसे मैंने वाराणसी से ख़रीदा था और बाबा ने उसे पढ़ने के लिए मुझसे लिया था। मैंने उसे ये सोचकर उठा लिया कि उद्देश्यहीन बातें सुनने की बजाय एक संत के शब्द पढ़ना कहीं बेहतर है। जैसे ही मैंने उसे उठाया, मुझे राइट हैंड में भीषण तेज दर्द हुआ। इससे पहले कि मैं कुछ समझ पाता, वहाँ मैंने अपनी हथेली के बराबर का बिच्छू चलते हुए देखा जो पुस्तक में ही छिपा था। कमरे में बैठे अन्य दो लोगों ने उसे देखा और तुरंत ही कुचल दिया। मेरी हथेली पर नीले रंग का एक दाग उभर आया और वह तुरंत ही सूज गई।
बाबा ने संजय को, जो उनके पैर दबा रहा था, अपनी मोटरसाइकिल से मुझे गांव के क्लिनिक में ले जाने को कहा। उस क्लिनिक का संचालक एक होम्योपैथी डॉक्टर थे जो कई तरह की दवाइयाँ देते थे। क्लिनिक में भीड़ लगी थी। डॉक्टर ने मुझे उसी जगह पर इंजेक्शन लगाने की कोशिश की जहां बिच्छू ने काटा था। सुई अच्छी तरह अंदर नहीं गई और इससे मुझे भयानक दर्द हुआ। मैं दर्द से लगभग चीख ही पड़ा। मैं इंजेक्शन लेने का इच्छुक ना था, क्योंकि ये बिच्छू के विष की कोई काट नहीं बल्कि एक दर्द निवारक पेन किलर दवा थी। किंतु ये बाबा का आदेश था। रंजे के साथ मैं वापस आश्रम आ गया। कुछ देर बाद मैं बहुत बीमार हो गया। मुझे तेज़ बुखार हुआ, उल्टियाँ आने लगी, इंजेक्शन लगा हिस्सा बैंगनी नीले रंग का हो गया। ईश्वर को धन्यवाद, मेरी भूख बिल्कुल समाप्त हो गई, क्योंकि खाने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं बचा था। मेरे बिस्किट के पैकेट भी चूहे जो है खा चुके थे। मैंने दो दिन तक इसी तरह कष्ट में बिताए। फिर उसी शाम को रंजे आए। वह मुझे अपनी पत्नी डॉक्टर बानी के पास लेकर गए, जो एक स्त्री रोग विशेषज्ञ थी। उन्होंने मुझे एंटीबायोटिक दवाएं देना शुरू की, पर थोड़ी ही देर बाद मुझे सीने में जकड़न महसूस हुई और मैं सांस ले पाने में असमर्थ हो गया। मैं जल्दी जल्दी में अपना इन्हेलर लाना भूल गया था। डॉक्टर बानी बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। ये एक गांव था, रात के नौ बजे थे और कोई दुकान भी खुली ना थी। डॉक्टर बानी के पास दमे की कोई दवाई भी ना थी और ना ही वह दमे के डॉक्टर थे। इनहेलर को आश्रम से लेने के लिए मैं रंजे के साथ बारिश में ऐसी हालत में मोटरसाइकिल पे आठ किलोमीटर का सफ़र तय करके आश्रम गया। जल्दी जल्दी मैंने इनहेलर की दस से ज़्यादा खुराक ले ली। थोड़ी देर बाद मेरी स्थिति में सुधार आने लगा। मैंने बाबा को प्रणाम किया। वह मुझे बोले, अरे जा भैया, जावा इन्हें से, पहले ठीक हो जा। वह चिढ़े हुए और क्रोधित लगे। जब आपके साथ एक विशेष तरह का व्यवहार किया जाता है तो आप उसी तरह महसूस करना शुरू कर देते हैं। मेरे साथ इस तरह का व्यवहार किया जा रहा था जैसे मैं कुछ भी नहीं हूँ और मैं वैसा ही महसूस भी करने लगा था। फाइनली दोस्तों, मैं डॉक्टर बानी और उनके हस्बैंड रंजय की मदद से ठीक हुआ। ये दोनों लोग मेरे जीवन में देवदूत बनकर आए। डॉक्टर बानी ने काफ़ी दिन मुझे अपने घर का स्वादिष्ट खाना भी खिलाया। अगर ये लोग ना होते तो शायद मैं जीवित ही ना रहता। बाबा के आश्रम में जो मेरी हालत थी, शायद मैं जीवित ना रह पाता। फाइनली मैंने ये निर्णय किया कि मैं अब आश्रम में और समय नष्ट नहीं करूँगा। बाबा को मेरी अब ज़रूरत नहीं थी।
सारे निर्माण कार्य लगभग पूरे हो चुके थे। मैंने अपने आप को शीशे में देखा, मैं बहुत कमज़ोर हो चुका था, पर मेरा मनोबल ज्यों का त्यों था। मैंने निर्णय किया कि मैं अब हिमालय की तरफ जाऊंगा। हिमालय के अपने रास्ते में मैंने आकाश की ओर देखा, अपने अंतर्मन को देखा और कहा, हे ईश्वर, हे जगन माता, यदि सचमुच आपका अस्तित्व है तो कृपया इसे सुने। आज के बाद मैं कभी भी किसी मानव के द्वार पर दस्तक नहीं दूंगा। कभी भी मैं किसी गुरु अथवा उपदेशक से किसी उत्तर की मांग नहीं करूंगा। यदि आप मौजूद हो तो मुझे अपना रूप दिखाओ, अथवा मैं ध्यान में ही अपना परिणाम कर डालूंगा। यदि मुझे विश्वास हो गया कि आप नहीं हो तो मैं संसार के कोने-कोने में जाकर लोगों से ये कहूँगा कि वह आपके पीछे अपना वक्त बर्बाद ना करें। मैं उनसे कहूँगा कि ईश्वर नहीं है। इसके बाद स्वामी जी हरिद्वार जाते हैं बाई ट्रेन और उसके बाद आगे वो हिमालय की तरफ जाते हैं। तो वहाँ जाकर वो कैसे भगवान के दर्शन करते हैं, किस तरह की भयंकर कठिनाइयों का वो सामना करते हैं, ये सारी बातें मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। अगर आज का वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। इस वीडियो को बनाने में मेरी बहुत मेहनत लगी है। मैं उम्मीद करूँगा आपको ये वीडियो पसंद भी आएगा। वीडियो देखा आपने, थैंक्स फॉर वॉचिंग।